Hello friends, welcome to Unacademy. I am Shivam Chahal. दोस्तों UPPSC mains और ro aro exam 2018 के लिए इम्पॉर्टेंट है हमारा जो बजट का सेशन है और Economic Survey का आज हम देखेंगे पार्ट थ्री, उसके बाद हम देखेंगे बजट को। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं unacademy पे और आप हमारे इस कोर्स में एनरोल हो सकते हैं, जिससे आगे आने वाली सारी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज के लेसन में हम देखते हैं कि जो हमारा आयात है वो उसमें किस चीज़ का जो है आयात हमने सबसे ज़्यादा किया है। आयात पे और निर्यात पे दोनों पे क्वेश्चन बनता है आरओपी एग्जाम में। तो शीर्ष आयात में सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम, उसके बाद मशीनरी, तीसरे नंबर पे है रत्न आभूषण और चौथे नंबर पर है रसायन। ठीक है, अब इसमें दो तरह से क्वेश्चन बन जाता है। मान लीजिए ये आपके क्रम के अनुसार भी आ सकता है या पूछा सकता है कि किसका आयात सबसे, किस वस्तु का आयात सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, तो इस तरह से आप दोनों चीज़ याद रखिए। इसका सीरियल भी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना जरूरी है, पेट्रोलियम, मशीनरी, रत्न आभूषण और रसायन, और सबसे ज़्यादा किसका, वो पेट्रोलियम का। जैसा कि अभी जब मैं आपको Economic Survey पढ़ाया था पीछे, तो उसमें बताया था मैंने कि हमारी इकॉनमी के लिए उसमें चुनौतियाँ दी थी कि कौन सी चीज़ चुनौतियाँ हैं। तो जो तेल का जो आयात है उसमें भी बताया था, एक हमारी बड़ी जो हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट है उसके लिए सबसे बड़ी चुनौती भी है। तो इसमें आप यहाँ से देखने को भी आपको समझ में आ जाएगा कि सबसे ज़्यादा हम पेट्रोलियम का ही आयात करते हैं। उसके बाद में कुछ अर्थव्यवस्था के हमारे कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिनका जीडीपी में क्या जो है सहयोग रहता है उसके हिसाब से। तो पहला जो हमारा प्राथमिक क्षेत्र बोला जाता है कृषि और संबंधित क्षेत्र, ठीक है, तो उसका जो जीडीपी में जो परसेंटेज है, सिर्फ कृषि का नहीं बता रहा हूँ मैं, कृषि प्लस उसके साथ में कृषि से संबंधित जो क्षेत्र है, वन हो गया, मत्स्यन हो गया, ये सारे भी, ठीक है। तो जीडीपी का 17% जो है योगदान रहता है कृषि और संबंधित क्षेत्र का। बट अगर रोजगार के हिसाब से देखोगे तो ये 53% है। किसी भी जो एक विकासशील जो देश होता है उसमें प्राथमिक क्षेत्र का जो है उसकी जीडीपी में रोजगार का जो वैल्यू होता है सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है, और ये जो जीडीपी में जो सहयोग होता है वो एक तरह से कम ही होगा, ठीक है। तो ये एक बढ़िया जो सबसे ज़्यादा साइन होता है वो यही है कि रोजगार सबसे ज़्यादा जो प्राइमरी सेक्टर होता है वहीं से मिलता है जो भी विकसित देश होते हैं। उसके बाद में बात आती है उद्योग और उससे जो है संबंधित क्षेत्र में सेकंड सेक्टर जो आता है हमारा उद्योग क्षेत्र, उसमें खनन, गैस, बिजली, विनिर्माण, निर्माण और जल जल आपूर्ति, ठीक है। तो ये हमारा सेकेंडरी है, ये द्वितीय क्षेत्र आता है। इसका जो परसेंटेज रहता है जीडीपी में जो सहयोग रहता है वो रहता है इकतीस प्रतिशत, थर्टी वन परसेंट जो है इसका सहयोग रहता है जीडीपी में जो परसेंटेज है वो। उसके बाद में सेवा क्षेत्र जो थर्ड है इसमें व्यापार आता है और आपका होटल और मतलब एक तरह से सारी सेवाएं जो हैं इसी में आती हैं, रक्षा हो गया, संचार हो गया, ये सारा का सारा। और ये जो है सबसे ज़्यादा जीडीपी में जो इसका वो है तिरपन प्रतिशत, ठीक है। तो फर्स्ट का है सत्रह प्रतिशत, सेकंड का इकतीस प्रतिशत और तीसरे का जो है तिरपन प्रतिशत, ये जो है सबसे ज़्यादा। लेकिन यहाँ पर जॉब्स जो है सबसे कम रेशियो के हिसाब से, लेकिन जीडीपी में परसेंटेज जो है वो इस क्षेत्र का सबसे ज़्यादा है। 2016-17 में जो उत्पादन के अब आंकड़े जारी किए गए हैं इस Economic Survey के हिसाब से, तो उसको अब हम देखेंगे कि किसी में कुछ चेंज हुआ है तो वो अभी पहले ये जो देख रहे हैं हम, इसमें सिर्फ खाद्यान्न के जो आंकड़े हैं वही हैं, बाकी जो आंकड़े हैं वो इसमें नहीं हैं। तो इसको हम देखते हैं चावल में, चावल में पश्चिम बंगाल का और यूपी का और पंजाब का जो इसमें क्रम दिया हुआ है, ये काफ़ी सालों से यही चला आ रहा है, इस साल भी इसमें कोई चेंजेस नहीं है। चावल के शीर्ष उत्पादन में पश्चिम बंगाल नंबर वन पर है, उत्तर प्रदेश नंबर दो पे है और जो पंजाब है वो नंबर तीन पे है, ठीक है। ये उत्पादन की बात मैं यहाँ कर रहा हूँ, उत्पादकता की बात नहीं हो रही है, ठीक है, ये उत्पादन की बात हो रही है। उसके बाद में गेहूँ, गेहूँ में यहाँ पर गेहूँ में चेंजेस हुआ, Uttar Pradesh number one, MP number दो और पंजाब जो है वो नंबर तीन पे है। तो यूपी जो है कई सालों से गेहूं में और गन्ना में बना हुआ है, इस साल भी जो है ये बना हुआ है नंबर वन पे। तो उत्तर प्रदेश जो है गेहूं के उत्पादन में नंबर वन है, देन एमपी है और उसके बाद तीसरा नंबर जो है वो पंजाब का है। उसके बाद में बात आती है मक्का की, तो देखिए मक्का में महाराष्ट्र नंबर वन पे है, कर्नाटक नंबर दो पे है और मध्य प्रदेश नंबर तीन पे है। ये आंकड़े जो है, ये नए आंकड़े जो जारी हैं उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ। अगर किसी के पास पुराने आंकड़े हैं तो उसमें देखिए ये ना लगे कि ये चेंजेस हैं उसमें, तो ये जो है चेंज हुए हैं, ठीक है, अभी हाल ही में। तो महाराष्ट्र जो है मक्का के उत्पादन में नंबर वन हो गया है, कर्नाटक नंबर दो पे हो गया है। मेरे ख्याल से शायद पिछली बार कर्नाटक सबसे ज़्यादा था, लेकिन इस बार महाराष्ट्र नंबर वन है, कर्नाटक नंबर दो और एमपी नंबर तीन पे है। कुल मोटा अनाज, कुल मोटा अनाज के जो उत्पादन है उसमें महाराष्ट्र जो है वो नंबर वन हो गया है, राजस्थान नंबर दो पे हो गया है और कर्नाटक जो है नंबर तीन पे है। जहाँ तक मुझे याद है राजस्थान शायद पिछली बार नंबर वन पे था, तो इस बार ये चेंजेस है, महाराष्ट्र नंबर वन हो गया है, राजस्थान नंबर दो हो गया है और कर्नाटक जो है नंबर तीन पे हो गया है। कुल मोटा अनाज, ठीक है, कुल मोटा अनाज में जो मोटा अनाज जो आता है, जैसे कई जैसे ज्वार हो गया या बाकी चीज़ें भी होती हैं बहुत सारी जो छोटे छोटे उत्पाद आते हैं, तो वो सारी जुड़ जोड़ चीज़ें होती हैं, उनको जोड़ के कुल मोटा अनाज बनता है। उसके बाद में चना, चना में एमपी कई सालों से नंबर वन पे बना हुआ है, इस बार भी है। तो चने का जो सबसे ज़्यादा उत्पादन है वो मध्य प्रदेश में होता है और महाराष्ट्र जो है उसमें दूसरे नंबर पे है और राजस्थान इसमें तीसरे नंबर पे है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जैसे चना हो गया, बाकी चीज़ें हो गई, इनमें जो है तीन तीन चार चार देश जो राज्य हैं उनका नहीं पूछा जाता है। बेसिकली जो गेहूँ हो गया या धान हो गया, उनमें ज़रूर सीरियल के हिसाब से पूछा जाता है कि सीरियल से लगाओ राज्यों के घटते क्रम में उत्पादन या बढ़ते क्रम में उत्पादन, ठीक है। तो चने का ऐसे ही आप याद रखें कि मध्य प्रदेश। उसके बाद में तूर, तूर यानी कि अरहर की दाल बोल सकते हो आप इसको। तो इसमें अरहर के उत्पादन में नंबर वन पे है महाराष्ट्र, दूसरा नंबर आता है कर्नाटका का और तीसरा नंबर आता है मध्य प्रदेश का, यानी कि एमपी का। उसके बाद में बात आती है कुल दाल की, ठीक है। तो बाकी जो सारी दालों को मिला के देखा जाएगा तो उसमें कुल दाल में है मध्य प्रदेश नंबर वन है दालों के उत्पादन में, उसके बाद आता है नंबर महाराष्ट्र का और तीसरे नंबर पे जो है वो राजस्थान है, ठीक है। कुल दाल में सारी दालें मिला के कुल खाद्यान्न के हिसाब से देखा जाए, ठीक है, सारा जो खाद्यान्न है उसके टोटल के हिसाब से अगर देखा जाए तो खाद्यान्न के हिसाब से कितना है, तो उत्तर प्रदेश जो है कुल खाद्यान्न में नंबर वन है, दूसरा जो राज्य है वो मध्य प्रदेश है और तीसरा जो राज्य है वो है पंजाब, ठीक है। तो ये तीन राज्य ऐसे ये बहुत इंपॉर्टेंट है कुल खाद्यान्न में, आप इसको अच्छे से याद रखिए कि यूपी जो है नंबर वन, एमपी, then उसके बाद पंजाब। अब बात आती है तिलहन फसलों की देखा जाए तो मूंगफली में गुजरात नंबर वन पर है, ये पिछली बार की तरह से ही है, सेम है, और राजस्थान दूसरे नंबर पे है। आंध्र प्रदेश जो है मूंगफली के उत्पादन में तीसरे नंबर पे है, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश को अच्छे से याद रखें। उसके बाद में बात आती है सरसों की। सरसों के उत्पादन में गुजरात नंबर वन पे है और गुजरात के बाद राजस्थान दूसरे नंबर पे है और आंध्र प्रदेश नंबर तीन पे है। इसमें चेंजेस हुआ है, ठीक है। तो सरसों का अच्छे से याद रखें, गुजरात इसमें नंबर वन हो गया है और राजस्थान नंबर दो पे है। दोस्तों बात आती है सोयाबीन की। सोयाबीन बहुत इंपॉर्टेंट है, सोयाबीन पे कई बार क्वेश्चन बना है। तो फाइनली जैसे पहले है सोयाबीन में अभी भी मध्य प्रदेश नंबर वन पे बना हुआ है, उसके बाद में महाराष्ट्र जो है वो नंबर दो पे है और राजस्थान जो है वो नंबर तीन पे है सोयाबीन के उत्पादन में। उसके बाद में सूरजमुखी, सूरजमुखी का सेम बना हुआ है, कर्नाटक पहले भी नंबर वन था, अभी भी नंबर वन है, उड़ीसा नंबर दो है और आंध्र प्रदेश जो है नंबर तीन पे है, ठीक है। तो सूरजमुखी में कर्नाटका।
उसके बाद हम देखा जाए कुल तिलहन की बात की जाए, ठीक है, जो कुल तिलहन है उसमें कितना उत्पादन है, तो मध्य प्रदेश दाल में तिलहन में दोनों में नंबर वन बना हुआ, कुल दालों में कुल तिलहन में, ठीक है। और जो कुल खाद्यान्न में उसमें यूपी दूसरे पे एमपी, ठीक है। तो कुल तिलहन में एमपी नंबर वन, दूसरे नंबर पर राजस्थान और तीसरे नंबर पर जो है महाराष्ट्र का नंबर आता है। वहीं गन्ने के उत्पादन में उत्तर प्रदेश नंबर वन पे है, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र है, तीसरे नंबर पे कर्नाटका आता है। कपास के उत्पादन में महाराष्ट्र कपास के उत्पादन में नंबर वन हो गया है, गुजरात का नंबर हो गया है दो और तेलंगाना हो गया है नंबर तीन पे, ठीक है। कपास इंपॉर्टेंट है, कपास पे कई बार क्वेश्चन बना है। उसके बाद में जूट, जूट पहले की तरह है, जूट के जो उत्पादन में है अभी भी पश्चिम बंगाल जो है वो नंबर वन पे है। उसके बाद में बिहार नंबर दो पे है और असम का जो नंबर है वो है तीसरा। तो दोस्तों ये रहे उत्पादन के आंकड़े और Economic Survey हमारा यहाँ से आज तीसरा लेसन था और ये ख़त्म हो गया है। अब हमारा जो नेक्स्ट वीडियो होगा उस पर हम बजट पर चर्चा करेंगे। Thank you.